हे दोस्तों, स्वागत है एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। मेरे पास है Realme 12 Pro 5G और आज के में इसके फीचर्स के बारे में बात करेंगे। इस फोन में जो हमें out of the box Android 14 देखने को मिलता है, साथ साथ यहाँ पर जो इनका खुद का कस्टम स्किन देखने को मिल जाता है जो कि है Realme UI 5.0, जहां पर काफी सारे फीचर दिए गए हैं। तो वीडियो जो एंड तक जरूर देखिए, जिससे आपको मिल जाएगा इस फोन में क्या-क्या फीचर दिया गया है। तो फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं without wasting time. So let's go. बात करें सबसे पहले फीचर की, तो इस फोन में जो है आपको एमोलेड डिस्प्ले दिया गया है, जिस वजह से यहाँ पर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का सपोर्ट मिल जाता है। कैसे आप इसे इनेबल कर सकते हैं और इवन यहाँ पर काफी सारे कस्टमाइजेशन भी देखने को मिलते हैं। चलते हैं इसके सेटिंग्स ऑप्शन में, उसके बाद स्क्रॉल डाउन करके वॉलपेपर एंड स्टाइल के ऑप्शन में आ जाते हैं और यहाँ पर आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसको सिंपली एनेबल करना है। एनेबल करने के बाद आपको यहाँ पर देखिए काफी सारे कस्टमाइजेशन देखने को मिलते हैं। यहाँ पर आप ये जो ऐप है बिटमोजी, इसको इंस्टॉल करके यहाँ पर जो है काफी सारे अपने इमोजी वगैरह बनाकर जो है उस ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में लगा सकते हैं। कैनवस भी यहाँ पर दिया गया है जो कि आप अपने जो है फोन से डायरेक्टली जो है इंस्टॉल करके रख सकते हैं। बाकी यो यो यहाँ पर दिया गया है और बहुत सारे यहाँ पर होमलैंड वगैरह दिया गया है, जिसको अप्लाई करने के बाद यहाँ पर लॉक स्क्रीन में आपको कुछ इस तरीके का जो है देखने को मिलेगा ऑलवेज ऑन डिस्प्ले, जैसे कि देख पा रहे हैं, और ये काफी कमाल का लगता है। तो डेफिनेटली यहाँ पर आप चाहे तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को एनेबल कर पाएंगे। उसके बाद हमें देखने को मिल जाता है वॉलपेपर, जहां पर आप काफी सारे वॉलपेपर वगैरह यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। काफी सारे वॉलपेपर दिए गए हैं, मोर वॉलपेपर मिलेगा तो ये रीडायरेक्ट कर देता है आपको थीम एप्लीकेशन में। जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हैं ये थीम एप्लीकेशन में रीडायरेक्ट हो गया। अब आपको यहाँ पर काफी सारे कैटेगरीज वाइज वॉलपेपर देखने को मिल जाते हैं, जिन्हें आप जो है डाउनलोड करके इंस्टॉल करके लगा सकते हैं। देने में देखने को मिल जाता है थीम, और ये रीडायरेक्ट कर देता है आपको थीम एप्लीकेशन में, और यहाँ पर आपको काफी सारे थीम्स देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि आप देख पाएंगे काफी सारे थीम्स दिए गए हैं, कुछ फ्री है, कुछ यहाँ पर ट्रायल के लिए दिया गया है और कुछ को आपको जो है डाउनलोड करके पैसा वगैरह देकर जो है लेना पड़ेगा। बाकी कैटेगरी वाइज यहाँ पर जो है आप कैटेगरी वाइज थीम और फ्रंट यहाँ पर स्टाइल को भी चेंज कर सकते हैं। काफी सारे आपको फ्रंट स्टाइल देखने को मिल जाते हैं, बट इनके लिए आपको जो है पेमेंट देना पड़ेगा। आप देख पाएंगे यहाँ पर जो है चालीस रुपया पचास रुपया ऐसे करके जो है पेमेंट है। कुछ फ्री है जिनको आप चाहे तो अप्लाई कर सकते हैं। फ्री वाले अगर आप अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर आपको फोन को एक बार रीसेट करना पड़ता है। यहाँ पर देखिए एक बार जो है रीसेट करने को बोलेगा, रीसेट करने के बाद यहाँ पर जो है आपका अप्लाई होगा, तो आप जो है अप्लाई कर सकते हैं कोई भी यहाँ पर डाउनलोड वगैरह करके, मतलब रीसेट मतलब रीस्टार्ट कीजिएगा तब यहाँ पर जो है आपका अप्लाई होगा। तो ये काफी बढ़िया बात है। नेक्स्ट यहाँ पर आइकॉन साइज को आप कम ज्यादा कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, यहाँ पर कितना आपको आइकॉन साइज चाहिए। शेप को आप चेंज कर सकते हैं यहाँ पर, और मोर पे क्लिक करके अपने हिसाब से यहाँ पर आइकॉन को भी चेंज कर पाएंगे। यहाँ पर काफी सारे फ्री आइकॉन भी स्टाइल वगैरह देखने को मिल जाते हैं।
और बाकी आप यहाँ पर जो है अपने अकॉर्डिंग आइकॉन को शेप दे पाइएगा। उसके बाद कलर के ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर आपको जो नोटिफिकेशन पैनल पर कलर देखने को मिलता है ये आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर पाएंगे। यहाँ पर देखिए ग्रीन हो गया, इसको करते हैं यहाँ पर ब्लू हो गया, और यहाँ पर देखिए ये जो है इस तरह का कलर, तो कलर वगैरह आपको चेंज करना है अपने नोटिफिकेशन पैनल का तो आप कर सकते हैं। क्विक सेटिंग्स का यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाता है। क्विक सेटिंग्स यानी कि यहाँ पर जो आपका क्विक सेटिंग्स आता है ना, इसके शेप को आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर जो है आपको काफी सारे शेप देखने को मिल जाते हैं। जो शेप आप जो है यहाँ पर अप्लाई कीजिएगा उस शेप का यहाँ पर जो है आपको नोटिफिकेशन पैनल में क्विक यहाँ पर जो है देखने को मिलेगा। बाकी मैं नॉर्मल कलर ही लेने देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर जो है आपको फिंगरप्रिंट एनिमेशन देखने को मिल जाता है, क्विक सेटिंग्स देखने को मिलता है, ये तो मैंने आपको दिखाई दिया था। फिंगरप्रिंट एनिमेशन की बात करें तो काफी सारे एनिमेशन दिए गए हैं जिनको आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया है, अब यहाँ पर मैं लॉक करता हूँ। लॉक करने के बाद यहाँ पर जो फिंगरप्रिंट का एनिमेशन है वो कुछ उस तरीके का हो गया है। ये देखिए यहाँ पर जो है जो मैंने सिलेक्ट किया था, तो फिंगरप्रिंट एनिमेशन भी आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। एज लाइट यहाँ पर दिया गया है, तो आप यहाँ पर जो है नोटिफिकेशन वगैरह आने पर एज लाइट आपको देखने को मिलेगा कुछ इस तरीके का, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो आप इन तीनों कलर में से कोई भी सिलेक्ट करके रख सकते हैं या फिर यहाँ से जो है डिसेबल करके भी रख सकते हैं। नेक्स्ट फीचर की बात करें तो यहाँ पर आपको गूगल डायलर देखने को मिलता है, यानी कि आप सामने वाले पर्सन का कॉल रिकॉर्ड करेंगे तो सामने वाले पर्सन को जो है पता चल जाएगा जो आप कॉल रिकॉर्ड कर रहे हैं। बट इसका एक सिंपल उपाय है, रियलमी के फोन में ये अच्छा काम करता है। आपको यहाँ पर जो है ओ डायलर ऐप सर्च करना है और इस वाले डायलर ऐप को जो है इंस्टॉल कर लेना है। आप सिंपली इसको ओपन करना है और अलाउ वगैरह जो भी ये मांगता है दे दीजिएगा और इसको जो है अपना पर्सनल डायलर जो है सेट कर दीजिएगा, सेट एज डिफॉल्ट। अब आप यहाँ पर जो है इससे अगर कॉल करते हैं और कॉल रिकॉर्ड करते हैं तो आपको जो है टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, सामने वाले को पता नहीं चलेगा आप कॉल रिकॉर्ड कर रहे हैं और काफी अच्छे तरीके से ये कॉल को रिकॉर्ड करता है। बाकी यहाँ पर थ्री डॉट पे क्लिक करके अगर यहाँ पर सेटिंग्स पे आते हैं तो यहाँ पर देख पाएंगे आपको स्पीड डायलर भी मिल जाता है इसमें, साथ साथ यहाँ पर आंसर एंड कॉल का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, पावर बटन एंड कॉल भी यहाँ पर वर्क करता है और देख पाएंगे यहाँ पर जो है। और उसके बाद यहाँ पर कॉल रिकॉर्डिंग देखने को मिल जाता है। आप अपने अकॉर्डिंग किसी पर्सन का कॉल रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो उनको ऐड कर सकते हैं अननोन नंबर, और यहाँ पर रिकॉर्ड ऑल कॉल आप सिलेक्ट कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पर ब्लॉक वगैरह भी आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है और ऑपरेट रिलेटर ये सब देखने को मिल जाता है। मोर सेटिंग्स में यहाँ पर फ्लैश ऑन कॉल का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है अगर आपको चाहिए, बट इससे बैटरी ड्रेन होता है तो आप चाहें तो यहाँ पर इस वाले डायलर का इस्तेमाल करके कॉल रिकॉर्ड कीजिए और सामने वाले को पता नहीं चलेगा। नेक्स्ट फीचर की बात करें, फोन को जब पहली बार आप बूट करते हैं तो यहाँ पर आपको जो है ये दो अनवांटेड चीज देखने को मिलता है, हॉट ऐप हॉट गेम, जो कि अनइंस्टॉल नहीं होता है, हटाया नहीं जा सकता है। ये देखिए यहाँ पर जो अनइंस्टॉल नहीं हो रहा है, कहीं पर भी हटा नहीं सकते हैं, ये डायरेक्टली होम स्क्रीन में आ जा रहा है। तो इसको हटाने का सिंपल एक उपाय है, आपको यहाँ पर ऐप मार्केट पे आना पड़ेगा। ऐप मार्केट पे आने के बाद यहाँ पर आपको जो है सिंपली जनरल में जाना है। जनरल में जाने के बाद आपको सेटिंग्स के ऑप्शन पे जाना है और सिंपली आपको यहाँ पर जो है इसको डिसेबल कर देना है, hot app and hot game. ये सिंपल हो गया। अब मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर देखिए हॉट ऐप हॉट गेम हट गया। ये देखिए यहाँ पर ये हट गया है। तो ये काफी इजी वे है इसको हटाने का। नेक्स्ट फीचर की बात करें तो इस फोन में जो आपको ऐप लॉक, ऐप हाइड और साथ ही साथ यहाँ पर प्राइवेट सेफ का फीचर देखने को मिलता है। इसके लिए आपको आना पड़ेगा इसके सेटिंग्स ऑप्शन में, स्क्रॉल डाउन करके आपको सीधा आ जाना है इसके सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी ऑप्शन में और यहाँ पर नीचे की तरफ आपको देखने को मिल जाता है ऐप लॉक, ऐप हाइड और साथ साथ प्राइवेट सेफ का। ऐप लॉक में आते हैं, यहाँ पर जो है अलाउ वगैरह देने के बाद इसको एनेबल कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको पासवर्ड सेट करने को बोलेगा, आप पिन दे सकते हैं या फिर डिफॉल्ट पासवर्ड टाइप पे क्लिक करके आप पैटर्न सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर पैटर्न सेलेक्ट करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर जो है आपको जो भी देना है दे दीजिए, ओके कीजिए। ओके करने के बाद यहाँ पर जो है आप अमेजन को सिलेक्ट कर सकते हैं। थ्री डॉट पे क्लिक करते हैं, सेटिंग्स पे आते हैं तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाता है, लॉक लॉक द स्क्रीन और यहाँ पर जो है एक्सचेंजिंग द ऐप का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो बेसिकली आपको यहाँ पर जो है एक्सचेंजिंग द ऐप सेलेक्ट करना है। क्यों सेलेक्ट करना है मैं बताता हूँ। यहाँ पर जैसे कि मैं अमेजन पे आता हूँ, पासवर्ड देता हूँ, ओपन हो गया और मिनिमाइज करता हूँ तो यहाँ पर ओपन ही है। देखिए मिनिमाइज करते हैं तो ओपन ही है। तो आपको सिंपली यहाँ पर ऐप लॉक पे आकर क्या करना है, आपको इसको जो है आ, मैं सेटिंग्स पे आता हूँ और यहाँ पर जो है एक्सचेंजिंग ऐप का ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। और अगर आपको फिंगरप्रिंट वगैरह जो है चाहिए तो पासवर्ड में जाकर आप यहाँ से जो है फिंगरप्रिंट वगैरह एनेबल कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ऐप लॉक फिंगरप्रिंट वगैरह का ये सब का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अनलॉक मेथड, जैसे कि यहाँ पर फिंगरप्रिंट आप जो है सिलेक्ट कर सकते हैं, फेस अनलॉक सेलेक्ट करना है तो अनलॉक मेथड में आप कर सकते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर जो है, अब देखिए यहाँ पर जो है हर बार मैं मिनिमाइज करूंगा, हर बार यहाँ पर जो है लॉक हो जाएगा। देखिए हर बार मिनिमाइज करते हैं, हर बार यहाँ पर लॉक होगा। तो ये वाला फीचर जो है आप डेफिनेटली एनेबल कर लीजिएगा, जिससे आपको जो है अच्छा रहेगा। नेक्स्ट हाइड ऐप की बात करें तो यहाँ पर आपको पासवर्ड देना है जो आपने ऐप लॉक पे पासवर्ड दिया था। उसके बाद जो भी एप्लीकेशन आपको हाइड करना है सिंपली उसको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर जो है सेटिंग्स आ जाता है। अब यहाँ पर आपको कोड यहाँ पर देना है। कोड में ध्यान रखिएगा, जो भी कोड दीजिएगा आपको वो याद रखना है। हैशटैग वन टू थ्री फोर हैश मैं दे रहा हूँ, तो मेरे को वन टू थ्री फोर हैश दिया, मैंने टिक कर दिया। अब ये बोलेगा डायलर पे जाकर आपको ये वाला टाइप करना है, तभी आपका हाइड ऐप ओपन होगा। अब मैं दिखाता हूँ यहाँ पर जो अमेजोन है वो हाइड हो चुका है। अब मैं यहाँ पर सिंपली डायलर पे आता हूँ, मैंने ये, ये वाला डायलर जो है ऐड कर लिया है, ओबी डायलर जो कि मैंने दिखाया, hashtag one two three four hash करते ही यहाँ पर हाइड ऐप ओपन हो जाता है, देखिए। और यहीं पर ही आपको प्राइवेट सेव का भी जो है सेव देखने को मिलता है, जो कि वहां पर देखने को मिला था। और यहाँ पर जो है यूज फिंगरप्रिंट अगर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अब आप यहाँ पर जो है image, video, audio, document, other file ये सबको भी हाइड कर सकते हैं। और सबके पासवर्ड जो है आपको सेम देखने को मिलते हैं, यहाँ पर कुछ अलग पासवर्ड नहीं रहता है। जैसे कि अगर मैं प्राइवेट सेव की बात करूँ तो ये देखिए वही सेम आपको पासवर्ड देखने को मिलता है। आप यहाँ से भी डायरेक्ट जा सकते हैं, हाइड ऐप से भी डायरेक्ट जा सकते हैं। नेक्स्ट फीचर की बात करें तो इस फोन में आपको काफी सारे स्पेशल फीचर देखने को मिलते हैं। इसके लिए आपको आना पड़ेगा इसके सेटिंग्स ऑप्शन में, उसके बाद स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पर आपको मिल जाता है स्पेशल फीचर्स का ऑप्शन, आपको इसको सिलेक्ट कर लेना है। और यहाँ पर देखिएगा आपको जो है स्पेशल फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। स्मार्ट सजेस्ट, अगर आप इसे इनेबल करके रखते हैं तो मान लीजिए आपका कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह आता है, आप सिंपली लॉक को ओपन कीजिएगा तो वो आपको यहाँ पर कॉर्नर में जो है सजेस्ट कर देगा जी ये आपका इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आया है, तो आप चाहे तो इसको इनेबल करके रख सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर स्प्लिट व्यू का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अगर आप यहाँ पर स्प्लिट स्क्रीन करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल यहाँ पर प्ले स्टोर आप यूज कर रहे हैं, साथ साथ यूट्यूब भी यूज करना है, थ्री फिंगर से अप कीजिएगा, उसके बाद यहाँ पर जो है कोई भी एप्लीकेशन ओपन कर लीजिए और यहाँ पर एक साथ आप दोनों को यूज कर पाएंगे। और यहाँ पर स्वाइप अप करने के लिए जस्ट यहाँ पर बीच में क्लिक करके स्वाइप अप कर दीजिएगा, यूट्यूब ओपन हो जाएगा ऊपर और यहाँ पर जो है प्ले स्टोर नीचे ओपन हो जाएगा। बाकी एग्जिट करने के लिए सिंपली यहाँ पर ड्रैग ड्रॉप कीजिएगा और ये जो है एग्जिट हो गया, देख पा रहे हैं काफी इजी यहाँ पर जो है एग्जिट हो जाता है। नेक्स्ट हमें देखने को मिल जाता है फ्लेक्सिबल विंडो। बेसिकली यहाँ पर फ्लोटिंग विंडो का ये काम करता है, आपको इन तीनों टैब को एनेबल कर देना है। उसके बाद अब मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ प्ले स्टोर ओपन करके, उसके बाद रिसेंट टैब को टैप करता हूँ, थ्री डॉट पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पर देखिए आपको फ्लोटिंग विंडो का ऑप्शन देखने को मिल गया। जो एप्लीकेशन फ्लोटिंग विंडो को सपोर्ट करते हैं सिर्फ उन्हीं एप्लीकेशन को आप यहाँ पर फ्लोटिंग विंडो को यूज कर पाएंगे। ये देखिए अब यहाँ पर जो है आप इसको यूज कीजिए, साथ साथ यहाँ पर आप कोई भी जो है स्प्लिट स्क्रीन यूज कीजिए। फॉर एग्जांपल मैं यूट्यूब को स्प्लिट स्क्रीन में यूज करना चाहता हूँ तो यहाँ पर देखिए मैंने यूट्यूब को स्प्लिट स्क्रीन में यूज कर लिया है, साथ साथ कोई और एप्लीकेशन मैं यूज कर रहा हूँ और साथ साथ प्ले स्टोर भी मैं यहाँ पर यूज कर पा रहा हूँ। तो एक साथ तीन काम मैं यहाँ पर जो है बड़े ईजी तरीके से कर पा रहा हूँ। तो इस तरीके से आप जो है क्लोज करना चाहते हैं क्लोज कर पाएंगे, तो काफी ईजी हो जाता है। फ्लोटिंग विंडो अगर रहता है तो आप एक साथ यहाँ पर जो है तीन तीन काम कर पाइएगा। नेक्स्ट यहाँ पर देखने को मिल जाता है क्विक रन का। तो यहाँ पर आप जो है देख पाएंगे जो एप्लीकेशन जो है बेसिकली आपका सपोर्ट करता है, जैसे कि बीजीएमआई। तो बीजीएमआई में यहाँ पर अगर आप जो है क्विक रन करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल यहाँ पर आप गेम खेल रहे हैं, टाइमर रहता है ना, तो आप सिंपली जो है स्वाइप अप कर दीजिए, तो यहाँ पर क्या रहता है टाइमर आपका चलता रहेगा। तो ये बेसिकली आपका क्विक रन है। बाकी यहाँ पर आपको जो है शो कर देगा कैसे क्या वर्क करता है, तो आप इसे देख सकते हैं। नेक्स्ट हमें देखने को मिल जाता है क्विक लॉन्च। क्विक लॉन्च को अगर आप एनेबल करते हैं तो यहाँ पर जो है गूगल असिस्टेंट और साथ साथ एक नोटपैड दिया गया है। आप इन खाली जगहों पे कोई भी एप्लीकेशन जो है ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर काफी सारे आपको ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं।
आप जो ऑप्शन ऐड करना चाहते हैं उन ऑप्शन को आप सिंपली यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। जैसे कि माई थीम मैंने ऐड कर दिया। उसके बाद यहाँ पर जो है ऐप्स की बात करें तो ऐप्स में मैंने यहाँ पर जो है आपका बीजीएमआई ऐड कर दिया और यहाँ पर साथ ही साथ मैंने जो है क्रोम ऐड कर दिया। अब मैं यहाँ पर टिक कर देता हूँ। अब मैं आपको एक चीज दिखाता हूँ, मैंने लॉक किया, यहाँ पर मैं जैसे ही अनलॉक और प्रेस एंड होल्ड करके रखूंगा, फिंगरप्रिंट को प्रेस एंड होल्ड करके रखूंगा तो ये देखिए यहाँ पर जो है ये तीनों शॉर्टकट मुझे जल्दी से मिल गए। ये तीनों एप्लीकेशन को मैं इजीली यूज कर पाऊंगा। तो ये इसका काम है क्विक लॉन्च का, तो आप चाहें तो इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर स्मार्ट स्लाइड बार देखने को मिलता है, तो बेसिकली आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं अगर किसी जगह से किसी जगह पर स्विच करना है। फॉर एग्जांपल यूट्यूब यूज कर रहे हैं और कहीं और एप्लीकेशन में आपको जाना है तो क्लिक कीजिए और यहाँ पर सारे एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाएंगे। आपको बार बार जो है मिनिमाइज करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली आप यहाँ पर जो है शॉर्टकट के जरिए इसका यूज कर पाएंगे और यहाँ पर हाइड भी हो जाता है ये बड़े आराम से, तो आप चाहे तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद हमें देखने को मिल जाता है यहाँ पर किड मोड। तो किड मोड बेसिकली बच्चों के लिए है। अगर आपके घर में बच्चे हैं तो यहाँ पर आप उनको क्या एप्लीकेशन यूज करने देना चाहते हैं आप उस हिसाब से यहाँ पर जो है सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट कीजिएगा। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर आप टाइमर लगा सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। मान लीजिए आप बच्चों को 30 मिनट तक जो है फोन यूज करने देना चाहते हैं तो 30 मिनट का टाइम लगा दीजिए, 1 आवर का टाइम लगा दीजिए, या फिर कस्टम भी सेट कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर जो आई प्रोटेक्शन चाहिए कि नहीं, यानी कि यहाँ पर जो है ब्राउनिश स्क्रीन हो जाता है और साथ साथ एम्बिएंट लाइट रिमाइंडर चाहिए कि नहीं, तो ये आप यहाँ पर जो है कर सकते हैं। और ये आपको कुछ अलाउ वगैरह देना है और ये किड मोड आपका आ गया। देखिए अब यहाँ पर तीन ही एप्लीकेशन है, बच्चे ये तीन ही एप्लीकेशन यूज कर पाएंगे, नोटिफिकेशन पैनल को नीचे नहीं कर पाएंगे, ना ही वो एग्जिट कर पाएंगे। अगर वो एग्जिट करते हैं तो यहाँ पर सिंपली जो है आपका आ जाता है फिंगरप्रिंट, देख पा रहे हैं पासवर्ड बिना दिए नहीं होगा। और यहाँ पर पेरेंटल कंट्रोल है और इसमें भी फिंगरप्रिंट ही आता है, तो देख पाएंगे। तो सिंपली एग्जिट करने के लिए आपको अपना फिंगरप्रिंट या फिर पासवर्ड देना पड़ेगा और यहाँ पर एग्जिट हो जाएगा। अगर बच्चों को पासवर्ड नहीं पता तो यार वो चाह के भी कुछ नहीं कर पाएंगे, आपका फोन जो है सेव रहेगा और डेटा वगैरह भी आपका जो है सेव रहेगा। उसके बाद यहाँ पर देखने को मिल जाता है सिंपल मोड। सिंपल मोड उनके लिए काफी इस्तेमालजनक है। अगर आपके घर में बुजुर्ग है कोई और आपने ये फोन बुजुर्ग को दिया हुआ है किसी का और उनके आंखों से जो है उतना ज्यादा दिख नहीं रहा है, काफी छोटे छोटे अक्षर, तो यहाँ पर आप सिंपली सिंपल मोड करके उन्हें दे सकते हैं। और यहाँ पर आप जो है खुद ही देख पाएंगे एकदम सिंपल मोड हो गया है। अब यहाँ पर जो है सब कुछ आपको बड़ा बड़ा देखने को मिलेगा। सेटिंग्स में आएंगे तो यहाँ पर देखिए फ्रंट भी आपको बड़ा बड़ा देखने को मिलेगा। ऑल सेटिंग्स में आएंगे तो यहाँ पर सारे सेटिंग्स आपको सब सब बड़े बड़े देखने को मिलेंगे। सिंपल मोड से एग्जिट करने के लिए यहाँ पर सिंपल सा यहाँ पर एग्जिट सिंपल मोड दिया गया है, क्लिक कीजिएगा और आपका सिंपल मोड से ये जो है एग्जिट हो जाएगा। नेक्स्ट की बात करें तो यहाँ पर आपको काफी सारे जेस्चर एंड मोशन फीचर देखने को मिलते हैं। इसके लिए भी आपको आना पड़ेगा सेटिंग्स ऑप्शन में, स्क्रॉल डाउन करके आपको सीधा आ जाना है एडिशनल सेटिंग्स के ऑप्शन में और यहाँ पर देखिएगा आपको सिस्टम नेविगेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अगर आप यहाँ पर नेविगेशन बटन को जो है लेफ्ट राइट करना चाहते हैं तो यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है लेफ्ट राइट का। इवन आप चाहे तो यहाँ पर जेसस को भी जो है एनेबल कर सकते हैं और नहीं पता तो लर्न भी कर पाइएगा। और ये देख पा रहे होंगे जेसस में लेफ्ट राइट आपको कितना जो है सेंसिटिविटी रखना है वो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सिलेक्ट कर पाएंगे। तो यहाँ पर आप चाहें तो बटन या फिर जेसस दोनों में से कोई भी आप जो है सिलेक्ट करके रख सकते हैं। लैंग्वेज एंड रीजन यहाँ से जो आप चेंज वगैरह कर पाएंगे। और ऐप लैंग्वेज साथ साथ keyboard method, date and time. Date and time में देखिएगा तो यहाँ पर आपको 24 आवर्स टाइम जो है देखने को मिलता है। अगर आपको ये वाला टाइमिंग जो है नहीं चाहिए तो आप सिंपली यहाँ से जो है टाइमिंग फॉर्मेट को चेंज कर दीजिए, 24 आवर को जो है नॉर्मल 12 our में सिलेक्ट कर लीजिए। और अब देखिए यहाँ पर 12 आवर में आपको ए एम पी एम में जो है टाइम शो कर देगा। उसके बाद हमें देखने को मिल जाता है यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी ऑप्शन। एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन में आते हैं तो यहाँ पर power button in call option देखने को मिल जाता है, एक्सेसिबिलिटी मेनू देखने को मिलता है। अगर आप इसको अलाउ करते हैं तो यहाँ पर साइड में आपको एक एक्सेसिबिलिटी शॉर्टकट मेन्यू देखने को मिल जाता है। वन हैंड फोन जो ज्यादा यूज करते हैं उनके लिए इस्तेमाल जनक है, जहां पर जो आपको स्क्रीनशॉट, क्विक वॉल्यूम, यहाँ पर रिसेंट ऐप ये सब देखने को मिल जाता है, लॉक वगैरह। तो जो वन हैंड मोड यूज करते हैं उनके लिए ये यूजफुल है। बाकी शॉर्टकट लॉक स्क्रीन वगैरह, डाउनलोड ऐप वगैरह, ये सब वर्जन वगैरह आप देख पाएंगे, मैग्निफिकेशन वगैरह आप कर पाएंगे। और यहाँ पर हेयरिंग वगैरह का मोनो ऑडियो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर राइट लेफ्ट ऑडियो का आप जो है कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर जो है सिंपल टच, लार्जर माउस, ये सब आपको एक्सेसिबिलिटी में देखने को मिलता है। असिस्टिव बॉल, इसको एनेबल कीजिएगा तो आपको यहाँ पर जो है एक बॉल देखने को मिलेगा जिसको टैप करके आप बैक कर सकते हैं या फिर यहाँ पर डबल टैप करके जो है रिसेंट टास्क कर सकते हैं। देखिए कुछ इस तरीके से। और यहाँ पर टैप एंड होल्ड कीजिएगा तो आप डायरेक्टली होम में आ जाइएगा। तो यहाँ पर इसको आप जो है अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। यहाँ पर सेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आप यहाँ पर क्या चाहते हैं वो आप जो है लगा सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर टैप मेनू का भी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। टैप मेनू कीजिएगा तो यहाँ पर टैप करते ही मेनू सारा आपको देखने को मिल जाएगा। और आप चाहे तो यहाँ पर मेनू को भी चेंज कर सकते हैं। इसको क्लिक कीजिएगा और यहाँ से आप जो है चेंज कर पाइएगा अपने अकॉर्डिंग। और ये कुछ देर में जो है साइड में हाइड भी हो जाता है। तो आपको यहाँ पर क्या चाहिए, बाकी यहाँ पर कितना आपको जो है इसको विजिबल रखना है वो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर जो है सिलेक्ट कर सकते हैं और ऑटोमेटिकली ये कुछ देर में हाइड हो जाएगा। तो अगर आपको इसे एनेबल करना है तो यहाँ से एनेबल कर पाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पर जेस्चर्स एंड मोशन, जैसे कि मैंने बोला यहाँ पर स्क्रीन ऑफ जेस्चर्स देखने को मिलता है। इसको एनेबल कीजिएगा तो काफी सारे आपको स्क्रीन ऑफ जेस्चर्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि ओपन कैमरा, लॉक स्क्रीन में आप जो है कैमरा डायरेक्टली ओपन कर सकते हैं, वी यहाँ पर टॉर्च ओपन हो जाता है। और साथ साथ यहाँ पर आप जो है और तीन में अपने मनपसंद यहाँ पर जो है ऐप को डाल सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर कैलकुलेटर, बट आप इसको चेंज कर सकते हैं, यहाँ पर लॉन्च असिस्टेंट है, इसको चेंज कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर अपने मनपसंद भी डाल सकते हैं। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कैसे वर्क करता है। लॉक स्क्रीन में मैंने ओ डायल किया और यहाँ पर जो है सिंपली कैमरा ओपन हो गया। देखिए यहाँ पर कैमरा ओपन हो गया। तो फटाफट से ये जो है काम करता है। और अगर मैं लॉक स्क्रीन में we dial करता हूँ वी, तो यहाँ पर देखिए टॉर्च इसने ऑन कर दिया और वी यहाँ पर फिर से डायल करता हूँ तो टॉर्च ऑफ हो गया। तो लॉक स्क्रीन में कुछ इस तरीके से ये वर्क करता है, आप चाहें तो यहाँ से इसको जो है एनेबल कर पाएंगे। फिर यहाँ पर थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट भी है, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर थ्री फिंगर से कुछ इस तरीके से डाउन कीजिएगा और स्क्रीनशॉट हो जाएगा। आप स्क्रॉल स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, यहाँ पर क्लिक कीजिएगा और ऑटोमेटिकली यहाँ पर स्क्रॉल स्क्रीनशॉट ये ले लेगा और डन कीजिएगा तो यहाँ पर लॉन्ग स्क्रीनशॉट हो गया। साथ साथ थ्री फिंगर से स्क्रीनशॉट लेके आप डायरेक्टली यहाँ पर क्लिक करके इसको एडिट कर पाएंगे। यहाँ पर काफी सारे एडिट ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। क्रॉप हो गया, आप यहाँ पर कुछ लिखना चाहते हैं, किसी चीज को हाइड करना चाहते हैं, और यहाँ पर ट्रांसलेट वगैरह अगर आपको करना है तो ये भी आप देखिए यहाँ पर जो है आपको ट्रांसलेट कर देता है, पूरा हिंदी में यहाँ पर ट्रांसलेट हो गया है। सर्च वगैरह करना है तो सर्च भी आप कर पाएंगे। तो ये चीज जो है काफी बढ़िया है, आप यहाँ पर जो है स्क्रीनशॉट से काफी कुछ यहाँ पर जो है कर पाइएगा। फिर हमें देखने को मिल जाता है यहाँ पर turn on torch with volume, तो यहाँ पर जो आप वॉल्यूम के जरिए टॉर्च को ऑन ऑफ कर सकते हैं, तो ये भी आप चाहें तो एनेबल डिसेबल कर पाएंगे। उसके बाद राइज टू वेक का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, सिंपली इसको एनेबल कीजिएगा तो फोन को जब भी उठाएगा स्क्रीन ऑन हो जाता है, तो इसको ऑन करने की जरूरत नहीं है। Left to ear answer call, इसको एनेबल कीजिएगा तो यहाँ पर जैसे ही आपका कॉल वगैरह आता है आप सिंपली कानों के सामने लीजिएगा, ऑटोमेटिकली ये आंसर कर देगा। ऑटो स्विच रिवर्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो बेसिकली इसको एनेबल कीजिएगा तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर जो है स्विच हो जाएगा। अगर आप कानों से फोन जो है नीचे होता है तो ऑटोमेटिकली स्पीकर पे हो जाएगा। फ्लिप टू इनकमिंग कॉल का ऑप्शन है, इसको एनेबल कीजिएगा तो कॉल वगैरह आ रहा है, सिंपली फ्लिप करके यहाँ पर जो है आप इनकमिंग कॉल को डिसकंटिन्यू कर सकते हैं। तो ये सारे मोशन हैं जिसमें देखने को मिल जाता है। बाकी वन हैंड मोड देखने को मिलता है जिसको आप एनेबल कर सकते हैं। पावर बटन में यहाँ पर जो है अगर आप प्रेस एंड होल्ड करके रखते हैं ना तो आपको हमेशा गूगल असिस्टेंट देखने को मिलता है। और आप चाहते हैं जी पावर स्विच ऑफ करना तो यहाँ पर वॉल्यूम अप और पावर बटन दोनों को एक साथ प्रेस करना पड़ता है, तब यहाँ पर जो है आपको पावर स्विच ऑफ या फिर रीस्टार्ट का ऑप्शन देखने को मिलता है। बट आप यहाँ पर जो है पावर बटन एडिशनल सेटिंग्स में आकर पावर बटन में आकर आप सिंपली जो है इसको पावर मेन्यू कर दीजिएगा। अब यहाँ पर प्रेस एंड होल्ड कीजिए, अब आपको सिंपली जो है पावर मेन्यू ही आएगा, यहाँ पर अब आपका गूगल असिस्टेंट नहीं आएगा। तो कुछ इस तरीके से आप पावर बटन को कस्टमाइज कर सकते हैं। स्क्रीनशॉट मैंने आपको दिखाई दिया था, बाकी आप यहाँ पर जो है और एक बार ट्यूटोरियल वगैरह देख सकते हैं। स्क्रीन रिकॉर्ड, यहाँ पर आपको स्क्रीन रिकॉर्ड का भी फीचर देखने को मिलता है, जहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग जो है स्क्रीन कितना रिकॉर्ड करना चाहते हैं। थाउजेंड एटी पी ये मैक्स वीडियो जो है रिकॉर्ड करता है, मतलब यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्ड करता है। और आपको इसका शॉर्टकट जो है नोटिफिकेशन पैनल में देखने को मिल जाता है, जैसे कि आप यहाँ पर जो है देख पाएंगे स्क्रीनशॉट स्क्रीन रिकॉर्ड का। और यहाँ पर अलाउ वगैरह देने के बाद आप यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते हैं। बाकी आपको वॉल्यूम यहाँ पर जो है माइक चाहिए कि नहीं, आप यहाँ से इनेबल डिसेबल भी कर पाएंगे। और अब आप यहाँ पर जो है स्क्रीन रिकॉर्ड पे क्लिक कीजिएगा तो आपका स्क्रीन रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो गया है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। और मैं अगर स्टॉप करता हूँ, स्टॉप करने के बाद यहाँ पर ओके कर देता हूँ और मेरा स्क्रीन ये रिकॉर्ड कर लिया। अब मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्ड हुआ है कैसा, तो ये देख पा रहे होंगे यहाँ पर जो स्क्रीन रिकॉर्ड हुआ है। और साथ साथ मेरे साउंड को भी इसने रिकॉर्ड किया हुआ है।
स्टार्ट हो गया है, जिसके आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। और मैं अगर स्टॉप।
तो देख पाएंगे कुछ इस तरीके से आप जो स्क्रीन को भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। उसके बाद हमें देखने को मिल जाता है शेड्यूल पावर ऑफ ऑन का। काफी लोग जो है अपने फोन को रात को स्विच ऑफ करना पसंद करते हैं और दिन में स्विच ऑन करना भूल जाते हैं, तो यहाँ पर आप शेड्यूल लगा सकते हैं, ऑटोमेटिकली आपका फोन स्विच ऑफ हो जाएगा, ऑटोमेटिकली स्विच ऑन भी हो जाएगा। ओटीजी कनेक्शन, यहाँ पर जो है ये ओटीजी कनेक्शन को सपोर्ट करता है, इसको इनेबल करने की जरूरत नहीं, डायरेक्टली आप पेन ड्राइव को अगर कनेक्ट करते हैं, मैंने ओटीजी टेस्ट किया था तो डायरेक्टली कनेक्ट करने पर ऑटोमेटिकली यहाँ पर जो है ओटीजी कनेक्ट हो जाता है। बाकी अगर नहीं होता है तो यहाँ से आकर आप इनेबल कर सकते हैं। बाकी सिस्टम सर्विस वगैरह है, उसके बाद यहाँ पर जो है प्रोसेसर मैनेजिंग वगैरह ये सब देखने को मिल जाता है। बैकअप रीसेट है, बेसिकली यहाँ पर अगर आप जो है फोन को बैकअप रीसेट वगैरह करना चाहते हैं तो यहाँ से आप जो है रीसेट वगैरह कर सकते हैं। आप यहाँ पर जो है सिंपल सिर्फ नेटवर्क रीसेट करना चाहते हैं, अगर आपको वाईफाई में प्रॉब्लम हो रहा है, मोबाइल नेटवर्क में प्रॉब्लम हो रहा है, ब्लूटूथ में प्रॉब्लम हो रहा है, तो सिर्फ आप नेटवर्क रीसेट कीजिए, आपको पूरा फोन रीसेट करने की जरूरत नहीं है। और यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग्स का भी ऑप्शन दिया गया है, अगर आपके सेटिंग्स में कुछ गड़बड़ हो जाता है तो सिंपली आपको फोन रीसेट करने की जरूरत नहीं है, पूरा ऑल सेटिंग्स आप यहाँ पर रीसेट कर सकते हैं। और यहाँ पर जो है इरेज एसएमएस, एमएमएस ये सब देखने को मिल जाता है। तो अगर आप यहाँ पर जो है सिर्फ एसएमएस, एमएमएस ये सब रिलीज करना चाहते हैं, फोटोज वगैरह, तो इसको आप कर सकते हैं। और पूरा फोन फॉर्मेट करने के लिए इरेज ऑल डेटा आपको क्लिक करना पड़ेगा, तब यहाँ पर जो आपका पूरा फोन फॉर्मेट होगा। नेक्स्ट फीचर की बात करें वो है होम स्क्रीन कस्टमाइजेशन। सिंपली आप यहाँ पर जो होम स्क्रीन को कस्टमाइज कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर स्वाइप डाउन करते हैं वन फिंगर से तो आपको सर्च देखने को मिलता है, और अगर आप ऐप ड्रॉअर में जाते हैं तो यहाँ पर कीबोर्ड ऑटोमेटिकली ओपन हो जाता है, जो कि एलोइंग जो है फील करवाता है। और साथ साथ अगर आप देखिएगा तो यहाँ पर जो है सजेस्ट ऐप आपको देखने को मिलता है। इन सबको आप हटा सकते हैं। बाकी आपको यहाँ पर जो है एक पेज देखने को मिल जाता है, अगर आप राइट की तरफ स्वाइप कीजिएगा तो ये बेसिकली आपको इन्फॉर्मेशन, न्यूज वगैरह जो है प्रोवाइड करवाता रहता है। आप कैसे कस्टमाइज कर सकते हैं, डबल फिंगर से कुछ इस तरीके से करना है। और यहाँ पर देखिए एप्लीकेशन को आप यहाँ पर जो है रिमूव कर सकते हैं। एक गूगल एप्लीकेशन है, अगर आप इसे रिमूव करना चाहते हैं क्लॉक को, तो सिंपली आप यहाँ पर जो है रिमूव कर पाएंगे, ये देखिए। और ये विजिट्स है, आप यहाँ पर जो है शॉर्टकट विजिट्स को काफी सारे ला सकते हैं। और अगर आप देखिएगा तो एप्लीकेशन में आपको जो है एक टिक मार्क देखने को मिल रहा होगा। आप इनको एक साथ जो है कहीं पर भी ड्रॉप कर सकते हैं, किसी और पेज में ले जाकर ड्रॉप करना है, कहीं और ले जाकर ड्रॉप करना है, तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर जो है इनको ड्रॉप कर पाइएगा। बाकी नीचे की तरफ देखिएगा तो आपको काफी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि देख पाएंगे वॉलपेपर हो गया, वॉलपेपर मैंने दिखाई दिया था, आइकॉन भी मैंने दिखाई दिया था, विजिट्स में दिखा देता हूँ। यहाँ पर काफी सारे आपको शॉर्टकट विजिट्स देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि मैंने क्लॉक को हटा दिया था, तो जो मुझे पसंद है वो क्लॉक मैं यहाँ पर जो है प्रेस एंड होल्ड करके सिंपली यहाँ पर ड्रॉप कर सकता हूँ। ये देखिए, अब यहाँ पर जो है देखिए मेरे पसंदीदा क्लॉक यहाँ पर जो है लग चुका है। तो इस तरीके से आप जो है शॉर्टकट विजिट्स आप अप्लाई कर सकते हैं। काफी सारे शॉर्टकट विजिट्स है, जो भी एप्लीकेशन आप इंस्टॉल करेंगे उनके शॉर्टकट विजिट्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर लेआउट दिया गया, लेआउट अगर आप चेंज करना चाहते हैं कुछ इस तरीके से पांच एप्लीकेशन है, इस तरीके से छह एप्लीकेशन, तो आप यहाँ पर पांच इंटू फाइव कर सकते हैं, फोर इंटू सिक्स कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग लेआउट चेंज कर पाइएगा। ट्रांसलेशन इफेक्ट, बेसिकली यहाँ पर जो है ये जो ट्रांसलेशन होता है इसके इफेक्ट को आप चेंज करना चाहते हैं तो देखिए काफी सारे इफेक्ट दिए गए हैं, जो भी आपको पसंद हो आप सिंपली अप्लाई कीजिएगा और वो इफेक्ट यहाँ पर जो है अलाउ हो जाता है। देखिए कुछ इस तरीके से। मोर सेटिंग्स पे आते हैं तो यहाँ पर आपको होम स्क्रीन मोड देखने को मिलता है। यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर आपको जो है ऐप ड्रॉयर देखने को मिलता है और स्टैंडर्ड देखने को मिलता है। तो आप चाहे तो स्टैंडर्ड रख सकते हैं या फिर ऐप ड्रॉयर रख सकते हैं। और जैसा कि मैंने दिखाया आपको यहाँ पर जो है सजेस्ट आता है, तो यहाँ पर आप इसको ऑफ कर सकते हैं, सो सजेस्ट जो कि आपको नहीं आएगा, और कीबोर्ड को भी ऑफ कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देख पाएंगे add app to home screen का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो भी न्यूली आप डाउनलोड कीजिएगा तो आप चाहे तो इसको डिसेबल कर सकते हैं। अब यहाँ पर जो है कुछ भी नहीं है, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर अब ऐप ड्रॉयर को अगर मैं यहाँ पर करता हूँ तो देखिए नॉर्मल यहाँ पर सजेस्ट हट गया और साथ साथ कीबोर्ड वाला ऑप्शन भी हट गया। तो अगर आपका आता है तो सिंपली आप यहाँ से हटा सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर लेआउट मैंने आपको दिखाई दिया था, आइकॉन पुल डाउन यहाँ पर जेस्टर्स देखने को मिल जाता है, इसको एनेबल कीजिएगा तो सिंपली आप यहाँ पर साइड से जो है कुछ इस तरीके से आइकॉन को पुल डाउन कर सकते हैं। मतलब वन हैंड यूज करने ये जो है इस्तेमालजनक हो सकता है अगर आप एक हाथ से ज्यादातर जो है फोन को यूज करते हैं। लॉक होम स्क्रीन लेआउट अगर आप इसे एनेबल कर देते हैं तो किसी भी एप्लीकेशन को आप कहीं भी जो है नहीं ले जा सकते हैं। यहाँ पर देखिए किसी भी एप्लीकेशन को आप कहीं नहीं ले जा सकते हैं। होम स्क्रीन यहाँ पर जो है आपका लॉक है, देखिए यहाँ पर किसी को भी कहीं पर भी आप नहीं ले जा सकते। इवन यहाँ पर जो है सिलेक्ट भी नहीं कर पाएंगे, कहीं पर भी ड्रॉप नहीं कर पाएंगे, किसी को रिमूव नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपका होम स्क्रीन लॉक है। और ये आपके घर में बच्चे रहते हैं तब आप यहाँ पर जो है लॉक करके रख सकते हैं। उसके बाद हमें डबल टैप टू लॉक का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इसको एनेबल कीजिएगा तो कहीं पर भी खाली जगह पर डबल टैप कीजिएगा आपका फोन लॉक हो जाएगा। उसके बाद आप अपना पासवर्ड वगैरह देकर जो है ओपन कर सकते हैं। इससे क्या रहता है ना, पावर बटन का जो लाइफ है वो थोड़ा सा बढ़ जाता है। आपको लॉक करना है कहीं पर भी खाली जगह पर जो है डबल टैप करने पर आपका फोन जो है लॉक हो जाएगा। उसके बाद आपको देखने को मिल जाता है swipe down on home screen, जो कि ग्लोबल सर्च मैंने दिखाया था, मैं आपको और एक बार दिखा देता हूँ। जब भी मैं स्वाइप डाउन करूंगा तो यहाँ पर सर्च आ जाता है, तो आप यहाँ से जो है सेटिंग्स पे आकर सीधा यहाँ पर जो है इसको नोटिफिकेशन ड्रॉयर कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर नोटिफिकेशन ड्रॉयर मैं सेलेक्ट करता हूँ। अब मैं यहाँ पर जो है जब भी स्वाइप डाउन करूंगा तो देखिए यहाँ पर नोटिफिकेशन ड्रॉयर आ जाता है। तो ये वाला चेंजेस आप कीजिएगा तो आपके लाइफ में जो है काफी इजी रहेगा टास्क वगैरह करना। उसके बाद हमें देखने को मिल जाता है क्लोजिंग एनिमेशन स्पीड का ऑप्शन, जो कि आप मीडियम फास्ट अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। अगर फास्ट रखते हैं तो यहाँ पर जो है क्लोज आप देखिएगा काफी फास्ट होता है, तो आप इसको जो है अपने अकॉर्डिंग जो है सिलेक्ट कर सकते हैं, आपको फास्ट रखना है या फिर यहाँ पर स्लो।
और बाकी यहाँ पर जो है ऐप अपडेट डॉट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ये एनेबल कीजिएगा तो कोई भी अपडेट वगैरह आता है तो आपको डॉट देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको रियलमी का ये वाला ऑप्शन काफी बढ़िया देखने को मिलता है। हर बार लॉक स्क्रीन में आपको अलग अलग वॉलपेपर देखने को मिलता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं हर बार लॉक स्क्रीन में एक अलग वॉलपेपर, और ये बेसिकली इंटरनेट के थ्रू होता है। तो आप चाहें तो यहाँ से डिसेबल कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग वॉलपेपर मिक्स कर सकते हैं। तो ये ऑप्शन आपको यहाँ पर दिया गया है। राइज टू वेकअप का ऑप्शन दिया गया है, इसको एनेबल कीजिएगा तो सिंपली फोन को उठाएगा, वेकअप हो जाता है। ये जो है बैटरी को ड्रेन करता है, इस वजह से इसको एनेबल ना कीजिए। Double tap to turn on और टर्न ऑफ का ऑप्शन देखने को मिलता है। ये वाला फीचर काफी बढ़िया है। फॉर एग्जांपल आपका फोन लॉक है, डबल टैप कीजिएगा अनलॉक हो जाएगा, मतलब यहाँ पर लाइट ऑन हो जाएगा, और डबल टैप करते ही यहाँ पर जो है लाइट ऑफ हो जाएगा। तो ये वाला जो फीचर है ये काफी कमाल का है। अगर टेबल पे रखे हुए हैं, टाइम वगैरह देखते हैं तो तब इस फीचर का इस्तेमाल कर सकते हैं, बार बार पावर बटन प्रेस करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट हमें देखने को मिल जाता है यहाँ पर show media player on lock screen. तो इसको अगर आप यहाँ पर जो है एनेबल करते हैं तो यहाँ पर जो है आपको कंट्रोल मीडिया प्लेयर आपके लॉक स्क्रीन में शो होगा। जब भी आप जो है गाना वाना बजाएंगे, अगर आप इसे डिसेबल कर देते हैं तो लॉक स्क्रीन में शो नहीं होगा। लॉक स्क्रीन शॉर्टकट देखने को मिल जाता है, जहां पर आपको गूगल स्क्रीन और कैमरा देखने को मिलता है। मैं अगर दिखाऊं, ये देखिए यहाँ पर जो है गूगल स्क्रीन और कैमरा देखने को मिलता है लॉक स्क्रीन शॉर्टकट में। तो आप चाहें तो यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। कुछ यहाँ पर जो ऑप्शन देखने को मिल जाता है, क्यूआर कोड या फिर टॉर्च या फिर डिवाइस कंट्रोल, ये आपको ऑप्शन देखने को मिलते हैं, आप जो है चेंज कर पाइएगा। लॉक स्क्रीन में क्लॉक स्टाइल यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलता है। ये दोनों में से आप जो है जो भी सिलेक्ट करना चाहते हैं वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि एक स्टाइल ये साइड में रहेगा जिससे आपका वॉलपेपर जो है काफी क्लीन देखने को मिलता है, और एक जो है बीच में रहता है। तो दोनों में से कोई भी आप एक सिलेक्ट कर सकते हैं। देन हमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है पॉकेट मिस टच का ऑप्शन। तो ये वाला फीचर काफी कमाल का है, ये एनेबल रहता है बाय डिफॉल्ट। पॉकेट में ये अगर फोन रहता है तो मिस टच से ये बचाता है। ये देखिए यहाँ पर जो है मिस टच ना हो जाए, जिससे यहाँ पर जो है फिंगरप्रिंट लग के अनलॉक होके किसी और को कॉल ना लग जाए। ये वाला फीचर आप एनेबल करके रखिएगा। नेक्स्ट यहाँ पर रिसेंट टास्क मैनेजर देखने को मिल जाता है। अगर इसको आप एनेबल कर देते हैं तो यहाँ पर आपको जो है रैम शो हो जाता है। ये देखिए आपने कितना रैम यूज किया है, कितना अवेलेबल है, देख पा रहे हैं आठ जीबी में से यहाँ पर जो है two point forty one G B available है, और ये जो चार जीबी ये बिल्कुल ही फ्री है। तो आप यहाँ पर जो है इसको एनेबल करने के बाद रैम आपका कितना यूज हुआ है, कितना फ्री है, वो आप जो है देख पाएंगे। बात करते हैं नेक्स्ट फीचर की, तो इसके लिए आपको आना पड़ेगा इसके सेटिंग्स ऑप्शन में, और यहाँ पर आपको काफी सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं जिनमें कुछ ना कुछ फीचर देखने को मिलता है। सबसे पहले बात करें वाईफाई की। अगर आप जो है किसी फ्रेंड के घर गए हुए हैं और वहां पर वाईफाई कनेक्ट किया है, आपके फ्रेंड ने पासवर्ड नहीं बताया, आप सिंपली जो है आपके मोबाइल में डायल कर दिया या फिर क्यूआर कोड के जरिए आपने जो है यहाँ पर कनेक्ट किया हुआ है, तो आप पासवर्ड जान सकते हैं। कैसे, यहाँ पर आप देख पाएंगे मेरा जो है राउटर कनेक्ट है, और मैं अगर इस आई बटन पे क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद यहाँ पर शेयर का ऑप्शन आ जाता है, इस पे क्लिक करूंगा और यहाँ पर जो है सिंपली पासवर्ड दूंगा।
देते ही यहाँ पर जो है क्यूआर कोड स्कैनर आ जाता है। आप इसे जो है गूगल से स्कैन करके पासवर्ड जान सकते हैं, या फिर यहाँ पर आपको सिंपली पासवर्ड लिखा हुआ भी देखने को मिल जाता है। और मैं ये नहीं इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि मेरे आस पड़ोस में काफी लोग हैं जो कि मेरे वाईफाई चुरा सकते हैं, इस वजह से मैं नहीं दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से आप वाईफाई के कोड को क्रैक कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर मोबाइल डेटा नेटवर्क वगैरह इशू आ रहा है तो यहाँ से आप जो है रिसॉल्व कर सकते हैं। ब्लूटूथ यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं। कनेक्शन शेयर में यहाँ पर हॉटस्पॉट वगैरह देखने को मिल जाता है, एंड्रॉइड ऑटो देखने को मिल जाता है, लिंक विंडो का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। स्क्रीन कास्ट, यहाँ पर अगर आपके पास जो है स्क्रीन कास्ट वगैरह करना है, कोई भी एंड्रॉइड टीवी वगैरह है तो आप सिंपली यहाँ से जो है कास्ट वगैरह कर सकते हैं, अलाउ वगैरह देकर यहाँ पर, और जो भी कास्ट वगैरह करना है यहाँ से सिंपली आप जो है उसको कास्ट कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पर देखने को मिल जाता है वॉलपेपर स्टाइल वगैरह, जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था। Home screen and lock screen, इसके सेटिंग्स के बारे में मैंने जो है अभी कुछ देर पहले ही बताया। उसका डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस देखने को मिल जाता है, जहां पर डार्क मोड देखने को मिल जाता है। यहाँ पर जो है आपको एमोलेड डिस्प्ले दिया गया है, तो डार्क मोड जो है आपके फोन के बैटरी को काफी ज्यादा सेव करेगा, तो डार्क मोड करके रखिएगा। बाकी आप चाहें तो शेड्यूल भी लगा सकते हैं, कितने बजे इसको ऑन करना है, कितने बजे ऑफ करना है, या फिर इसे ऑफ भी रहने देना चाहते हैं तो रख सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर ब्राइटनेस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसको आप कम ज्यादा कर सकते हैं। ऑटो ब्राइटनेस को एनेबल डिसेबल कर सकते हैं। स्क्रीन कलर मोड को अपने अकॉर्डिंग आपको नेचुरल चाहिए, वाइब्रेट चाहिए, या फिर यहाँ पर प्रो मोड चाहिए, अपने अकॉर्डिंग जो है कर सकते हैं। आई कंफर्ट देखने को मिल जाता है। काफी सारे वेबसाइट में जो है हम लोग रात को रीडिंग वगैरह करते हैं, जिससे आंखों में जलन या फिर चुभन हो जाता है। तो आप यहाँ पर जो है रात को अगर अंधेरे में फोन को यूज कर रहे हैं तो आप यहाँ पर जो है आई कंफर्ट को एनेबल कर लीजिए और अपने अकॉर्डिंग हाई या फिर लो कर लीजिए कितना ब्राउनिश चाहिए, और उसके बाद आप यूज कीजिए, वेबसाइट में पढ़िए, आपको कोई भी इशू नहीं होगा। बेसिकली डार्क मोड करने पर क्या होता है ना, वेबसाइट वगैरह में जो व्हाइट स्क्रीन होते हैं उनमें वो वर्क नहीं करता है, तो ये जो वाला आई कंफर्ट है ये काफी अच्छे तरीके से वर्क करता है। नेक्स्ट यहाँ पर फ्रंट साइज को आप कम ज्यादा कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर देखिए मैंने जो है बढ़ा दिया, ये जो है बढ़ चुका, और डिस्प्ले साइज को भी यहाँ पर आप जो है लार्ज कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर आपका डिस्प्ले साइज भी लार्ज हो गया, देखिए अब थोड़ा सा बड़ा हो चुका है। ऑटो रोटेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इसको इनेबल कीजिएगा तो यहाँ पर जो है आप ऑटोमेटिकली रोटेट वगैरह कर पाएंगे होम स्क्रीन पे, तो ये वाला ऑप्शन भी आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर ऑटो स्क्रीन ऑफ का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, एडेप्टिव स्लीप का भी ऑप्शन देखने को मिलता है, इसको इनेबल कीजिएगा तो जब तक आप फोन को यूज करें तब तक ये जो है ऑफ नहीं होगा। स्क्रीन रिफ्रेश रेट यहाँ पर आप जो है स्टैंडर्ड यानी कि सिक्सटी हर्ट्ज या फिर और हाई यानी कि वन ट्वेंटी हर्ट्ज, दोनों में से एक सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर यहाँ पर ऑटो सिलेक्टेड भी रख सकते हैं, ऑटोमेटिकली ये जो है सिक्सटी हर्ट्ज और वन ट्वेंटी हर्ट्ज में स्विच करता रहेगा। फुल स्क्रीन ऐप यहाँ पर अगर आपको जो है हाइड वगैरह करना है फ्रंट कैमरा तो ये कर सकते हैं, कस्टमाइज वगैरह कर सकते हैं। कोई एप्लीकेशन आपका फुल स्क्रीन नहीं ले रहा है तो आप उसको भी यहाँ पर जो है अलाउ वगैरह दे सकते हैं। और ना बाकी वॉलपेपर तो मैंने दिखाई दिया था।
उसके बाद साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन से रिलेटेड आप कस्टमाइज कर सकते हैं। ये जो है डॉल्बी एटमॉस को भी सपोर्ट करता है। और यहाँ पर देखिए आपको स्मार्ट देखने को मिल जाता है, या फिर अगर आप मूवी देख रहे हैं, मूवी म्यूजिक गेम, ये आप सिलेक्ट करके रख सकते हैं। यही नहीं, यहाँ पर आपको do not disturb का भी फीचर देखने को मिलता है, जो कि मेरा फेवरेट ऑप्शन है। रात को मैं जो है फोन को साइलेंट करके सोता हूँ और अनसाइलेंट करना दिन में भूल जाता हूँ, तो यहाँ पर do not disturb का एक फायदा है, आप यहाँ पर शेड्यूल लगा सकते हैं, ऑटोमेटिकली ये साइलेंट होगा, ऑटोमेटिकली अनसाइलेंट होगा। और आप यहाँ पर जो है फेवरेट कॉन्टैक्ट्स या फिर यहाँ पर जो है फेवरेट ऐप के जो नोटिफिकेशन को उसको अलाउ दे सकते हैं। Do not disturb में उनके कॉल्स या फिर ऐप्स के नोटिफिकेशन वगैरह आएंगे तो आपको यहाँ पर जो है उनके नोटिफिकेशन और कॉल के रिंगटोन सुनाई देंगे। जैसे कि रात को इमरजेंसी में मम्मी पापा या फिर गर्लफ्रेंड कॉल कर सकते हैं, तो यहाँ पर आप जो है कॉन्टैक्ट में उनको अलाउ दे सकते हैं। बाकी अननोन नंबर वगैरह से कॉल आएगा तो वो कॉल यहाँ पर जो है आपका रिसीव नहीं होगा। तो ये भी काफी बढ़िया दिया गया है, आप चाहें तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। नोटिफिकेशन स्टेटस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ पर लॉक स्क्रीन के नोटिफिकेशन वगैरह को अगर आप जो है ऑफ करना चाहते हैं, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर लॉक स्क्रीन है और यहाँ पर मैं डबल टैप करके अगर दिखाता हूँ तो नोटिफिकेशन पैनल में ये नोटिफिकेशन पैनल जो नीचे आ जा रहा है, तो आप इसको यहाँ से टर्न ऑफ कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए नोटिफिकेशन पैनल जो है नीचे नहीं आएगा क्योंकि मैंने उसे टर्न ऑफ कर दिया है, जिससे यहाँ पर सेफ रहता है आपका वाईफाई वगैरह या फिर यहाँ पर जो हॉटस्पॉट वगैरह ये सब ब्रीच नहीं होता है। बाकी यहाँ पर जो है आपको बर्न देखने को मिल जाता है, ऐप आइकॉन बैजेस वगैरह यहाँ से जो है आप डिसेबल एनेबल कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर देखिए ऐप मार्केट में जो है एक बैज शो हो रहा है, मैं आपको दिखाऊं तो ये देखिए ऐप मार्केट में एक बैज शो हो रहा है, तो यहाँ से मैं जो है इसको ऑफ कर देता हूँ, do not show. अब देखिए यहाँ पर जो है ऐप मार्केट का जो बैज है वो हट चुका है, तो ये यहाँ से आप जो है इसको कर पाइएगा। उसके बाद यहाँ पर स्टेटस बार का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आप जो है टाइम शो कर सकते हैं। यहाँ पर आपको किस हिसाब से शो करना है वो आप यहाँ पर जो है एडजस्ट वगैरह कर सकते हैं, शो नहीं करना है। और नोटिफिकेशन वगैरह किस हिसाब से शो होना है, जैसे कि यहाँ पर देख पाएंगे थीम का जो है यहाँ पर आइकॉन दिख रहा है। अगर आप यहाँ पर जो है शो नंबर कीजिएगा तो यहाँ पर नंबर दिखेगा कितना जो है आया हुआ है, कुछ नहीं कीजिएगा तो कुछ नहीं है, तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर जो है सिलेक्ट करके रख सकते हैं। बैटरी स्टाइल को यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए हॉरिजॉन्टल है तो वर्टिकल आप रख सकते हैं, यहाँ पर देखिए वर्टिकल रखते हैं, यहाँ पर परसेंटेज बाहर आ गया। और सर्कल भी आप यहाँ पर कर सकते हैं, और नहीं भी अगर आपको शो करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर जो है एडजस्ट कर पाइएगा। बाकी यहाँ पर बैटरी परसेंटेज एनेबल डिसेबल करना है, रियल टाइम नेटवर्क यानी कि यहाँ पर नेटवर्क स्पीड अगर आपको शो करना है तो वो भी आपका शो हो जाएगा। बाकी ब्लूटूथ, यहाँ पर वाईफाई, वीओ वाईफाई, इन सब का जो है आपको दिखाना है आइकॉन तो यहाँ से एनेबल कर सकते हैं या फिर यहाँ से आप जो है डिसेबल करके रखिएगा। बाकी यहाँ पर कुछ नहीं है। ऐप्स की बात करें तो यहाँ पर आपको जो है ऐप्स क्लोन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आप एप्लीकेशन को क्लोन कर सकते हैं और ये जो है सारे एप्लीकेशन को क्लोन करता है। जी हाँ, बीजीएमआई भी आप यहाँ पर दो दो जो है कर सकते हैं। बाकी डिफॉल्ट ऐप वगैरह है, ऐप मैनेजर आपको देखने को मिल जाता है और recover system app, social app और यहाँ पर साथ साथ आपको नीचे की तरफ ऐप लॉक का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। इसके बारे में मैंने पहले ही आपको बता दिया था। उसके बाद हमें देखने को मिल जाता है सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी, जहां पर आप सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी रिलेटेड काफी सारे कस्टमाइजेशन वगैरह, जैसे कि यहाँ पर फाइंड my device, ये सब देखने को मिल जाता है। मोर सिक्योरिटी में आइएगा तो यहाँ पर आपको सबसे नीचे की तरफ ऐप पिनिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ये मेरा फेवरेट ऑप्शन है। जब भी मैं बच्चों को फोन देता हूँ तो ऐप पिनिंग करके देता हूँ यूट्यूब वगैरह चलाकर, जिससे वो जो है सिर्फ यूट्यूब पे बने रहते हैं और यहाँ पर मेरे फोन में कोई भी हार्म नहीं होता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैंने यूट्यूब को ओपन किया, यहाँ पर जो है क्लिक किया थ्री डॉट पे और उसके बाद यहाँ पर पिन का ऑप्शन पे क्लिक कर दिया और बता देता है कैसे ओपन करना है और ये पिन हो चुका। अब देखिए नोटिफिकेशन पैनल नीचे नहीं आएगा, कुछ भी नहीं होगा, बैक वगैरह कुछ नहीं होगा। अगर आप एग्जिट करते हैं तो यहाँ पर जो है आपका फोन लॉक हो जाता है। जब तक आप पासवर्ड नहीं दीजिएगा, फिंगरप्रिंट नहीं दीजिएगा, तब तक यहाँ पर अनलॉक नहीं होगा। तो ये वाला फीचर जो है मुझे काफी अच्छा लगा ऐप पिनिंग वाला। बाकी यहाँ पर जो है आपको मैंने ऐप लॉक, ऐप हाइड और यहाँ पर प्राइवेट सेफ का फीचर मैंने बता ही दिया था। उसके बाद हमें देखने को मिल जाता है लोकेशन, यहाँ पर इमरजेंसी वगैरह। बैटरी की बात करें तो बैटरी यहाँ पर कितना आपने सारा दिन में यूज किया, क्या क्या यूज किया, वो सब दिखा देता है और कौन सा एप्लीकेशन आपने ज्यादा यूज किया, पावर सेविंग मोड, ये सब देखने को मिल जाता है, जहाँ पर पावर सेविंग मोड दिया गया है और ऑटोमेटिकली यहाँ पर टेन परसेंट होने पर जो है ये पावर सेविंग मोड पे चल जाता है। बाकी यहाँ पर जो है बैटरी लाइफ को भी यहाँ पर जो है आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। ये सब आपको सुपर पावर सेविंग मोड दिया गया है। अगर आप इसको इनेबल करते हैं तो यहाँ पर आपका फोन जो है ब्लैक एंड व्हाइट फोन की तरह हो जाता है। ये तभी इनेबल जो है इजी होता है जब आपका बैटरी जो है फाइव परसेंट बचा हुआ है, टेन परसेंट बचा हुआ है और आपको काफी देर तक जो है सर्वाइव करना है कहीं ऐसे जगह पे जहाँ पर चार्ज करने का जो है मौका नहीं मिलता है, तब आप यहाँ पर जो है इसको कर सकते हैं। एग्जिट करने के लिए यहाँ पर एग्जिट पे क्लिक करके सिंपली आप जो है एग्जिट कर पाएंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पर जो है एग्जिट कर लिया है। तो आप चाहे तो यहाँ पर जो है अपने अकॉर्डिंग सेट कर पाएंगे। बाकी स्पेशल फीचर्स मैंने बता दिया था। डिजिटल गेमिंग कंट्रोल अगर बात करूँ तो यहाँ पर सारा दिन में आपने क्या क्या यूज किया वो देखने को मिल जाता है, बट रात के बारह बजे ये ऑटोमेटिकली रीसेट हो जाता है। उसके बाद एडिशनल सेटिंग, इसके बारे में मैंने जो है पूरा फीचर्स बता दिया था। अबाउट डिवाइस की बात करें तो यहाँ पर डिवाइस के बारे में सारे इंफॉर्मेशन वगैरह देखने को मिल जाते हैं, जिसके आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। उसके बाद हमें यूजर अकाउंट, गूगल अकाउंट और यहाँ पर रियलमी लैब देखने को मिलता है। रियलमी लैब में यहाँ पर डुअल मोड ऑडियो का ऑप्शन दिया गया है, जहां पर आप एट ए टाइम जो है ब्लूटूथ हेडफोन और साथ साथ यहाँ पर थ्री पॉइंट फाइव जैक या फिर आप जो है सी टाइप से यहाँ पर जो सी टाइप वाले हेडफोन है उन्हें कनेक्ट करके रख सकते हैं। यहाँ पर 3.5 जैक नहीं है, तो यहाँ पर एक साथ आप जो है डुअल मोड ऑडियो का जो है फीचर का मजा ले सकते हैं। मतलब आप यहाँ पर हेडफोन भी कनेक्ट कर सकते हैं और साथ साथ आप ब्लूटूथ वाले ईयरबड्स भी कनेक्ट कर सकते हैं। और बाकी हार्ट रेट यहाँ पर जो है मेंशन का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, एग्री वगैरह कीजिएगा। तो ये देखिए आप जो है फिंगरप्रिंट के जरिए आप अपने हार्ट रेट को भी मेंशन कर सकते हैं। और ये वाला फीचर जो है अभी सारे फोनों में जो है नया दिया जा रहा है, ये देख पा रहे होंगे मेरा हार्ट रेट कितना अभी बता देगा 5 सेकंड में, भाई 100 बीपी पहुंच गया। और अच्छा, तो यहाँ पर देख पाएंगे 96 बीपीएम, मैं काफ़ी बात कर रहा हूँ इस वजह से। तो ये आपको जो है देखने को मिलता है। आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर हिस्ट्री भी देखिएगा, जो भी आपका जो है हिस्ट्री वगैरह अगर आप सेव करेंगे तो हिस्ट्री भी आपका शो कर देगा। बाकी यहाँ पर जो है कुछ भी नहीं है। बाकी इस फोन में आपको कुछ यूजफुल एप्लीकेशन देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि थीम स्टोर, जहाँ पर जो है आप वॉलपेपर थीम वगैरह डाउनलोड कर सकते हैं। पावर मास्टर, जहाँ पर आकर आप जो है फोन को क्लीन अप कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख पाएंगे वायरस वगैरह है कि नहीं, ये सब चेक कर सकते हैं। और टूल्स पे आते हैं तो यहाँ पर आपको कंपास मिल जाता है, कैलकुलेटर देखने को मिल जाता है, क्लोन फोन देखने को मिल, और डॉक्यूमेंट यहाँ पर आप जो है रख सकते हैं, नोट वगैरह कर सकते हैं। तो ये सब कुछ आपको जो है अच्छा ऐप देखने को मिलता है जो कि इस फोन में इंस्टॉल पहले से रहता है। सो फ्रेंड्स, आई होप आप सभी को Realme 12 Pro का फीचर वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज फ्रेंड वीडियो को लाइक कीजिएगा। साथ साथ इस फोन से रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरी हो नीचे कमेंट्स में कमेंट कर सकते हैं। बाकी जो है मैं इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस लाने की कोशिश करता हूं, तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कीजिएगा। बाकी मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में एक और नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, और यूं हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और बने रहिए Rj Technicals के साथ।